Hello friends, welcome to e learning classes. Friends, आज देखोगे मैं जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ आपके लिए Current Affairs की, वो 27 और 28 अगस्त की है। कल मैंने Current Affairs की वीडियो नहीं बनाई थी, एक्चुअल में कुछ ट्रेजेडी हो गई थी, उसकी वजह से मैं वीडियोस नहीं डाल पाया था। तो मैं दोनों वीडियोस एक साथ डाल रहा हूँ। वीडियो थोड़ी सी बड़ी होंगी तो देख लें, पूरी वीडियो देख लें। लास्ट में एक क्वेश्चंस भी देता हूँ, उस क्वेश्चंस को भी पूरा आंसर उसका दें कमेंट बॉक्स में। चलो शुरुआत करते हैं। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। क्वेश्चन नंबर पहला है दोस्तों आज का, हाल ही में अश्वनी भाटिया किस बैंक के नए प्रबंधक निदेशक बने हैं? क्वेश्चन नंबर पहला और क्वेश्चन नंबर पहले का आंसर है C, State Bank of India. SBI का प्रबंधक निदेशक बनाया गया है अश्वनी भाटिया को। देखो इस एसबीआई की बात करें, एसबीआई की स्थापना 1955 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है और इसके चेयरमैन हैं रजनीश कुमार और इनका प्रबंधक निदेशक किसको बनाया गया है? अश्वनी भाटिया को। देखो मैं दिखा देता हूँ, ये है अश्वनी भाटिया, जैसे लिखा है एसबीआई म्यूचुअल फंड के अश्वनी भाटिया जल्द ही बनेंगे एसबीआई के चौथे एमडी। फिलहाल बैंक ने तीन एमडी हैं। कितने एमडी हैं? तीन एमडी हैं बैंक के अंदर, ये भी याद रखना, और चौथे एमडी इनको बनाया जाएगा। जिस तरीके से इसमें दिया हुआ है कि बनाए जाएँगे, इसमें देखो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें जो न्यूज़ है वो मैं बता दूँ कि जो तीन है वो कौन-कौन है। एक तो अरिजीत बसु हैं, दिनेश खारा हैं और सी एस सेठी हैं। ये तीनों इंपॉर्टेंट हैं और चौथे अश्वनी भाटिया बनेंगे। बाकी वही न्यूज़ है जो मैं पहले पढ़ चुका हूँ। नेक्स्ट देखोगे क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में एयर एडवेंचर श्रेणी में किस विंग कमांडर ने तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार 2019 जीता है? क्वेश्चन नंबर दो और क्वेश्चन नंबर दो का आंसर है, क्वेश्चन नंबर दो का आंसर है गजानंद यादव। गजानंद यादव ने जीता है, विंग कमांडर है ये, उन्होंने तेंजिंग नोर्गे साहित्य राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 जीता है। काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दो का आंसर डी है। देखोगे जैसे इसमें लिखा है विंग कमांडर गजानंद यादव को मिला एडवेंचर अवार्ड, इनकी स्काई डाइविंग की संख्या आपको भी कर देगी हैरान। जैसे कि इसमें दिया हुआ है, पूरी न्यूज़ है इसमें कि Indian national, Indian airforce के विंग कमांडर गजानंद यादव को Tenzing Norgay national adventure award 2019 से सम्मानित किया गया है। उन्हें ये अवार्ड एयर एडवेंचर कैटेगरी में दिया गया है। Gajanand Yadav parachute jump instructor हैं और भारतीय वायुसेना की स्काई डाइविंग टीम आकाश गंगा के सदस्य हैं। गजानंद यादव अपने करियर में 2900 से अधिक बा, बार आसमान से धरती पर छलांग लगा चुके हैं। तो ये काफ़ी है, 2900 से अधिक बार, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर देखोगे तीन है, हाल ही में राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? देखोगे राजमार्ग मंत्री हैं हमारे नितिन गडकरी, उन्होंने एक ऐप लॉन्च किया है और इसका नाम है option number A, Harit Path app. Harit Path app launch किया गया है राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा। देखोगे जैसे इसमें लिखा है, गडकरी ने राष्ट्रीय राजमार्ग के किनारे वृक्षारोपण की निगरानी के लिए शुक्रवार को एक app, mobile app Harit Path launch किया। इस ऐप को एन एच ए आई ने सभी वृक्षारोपण योजनाओं के तहत रोपे गए प्रत्येक पेड़ के स्थान, वृद्धि, प्रजातियों के विवरण, रखरखाव, <clears throat> गतिविधियों, लक्ष्यों और उपलब्धियों की निगरानी के लिए विकसित किया है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे हरित पथ ऐप। देखो क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ब्रह्मपुत्रा नदी पर रोपवे सेवा की शुरुआत की है? रोपवे सेवा की शुरुआत ब्रह्मपुत्रा नदी पर किस सरकार ने की है? ऑप्शन है बी, असम सरकार ने की है रोपवे सेवा की शुरुआत। देखोगे इसमें असम के बारे में बात कर लेता हूं। असम की राजधानी है दोस्तों दिसपुर, दिसपुर राजधानी है और यहाँ के जो सीएम है उनका नाम है सर्वानंद सोनोवाल, सर्वानंद सोनोवाल। और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है जगदीश मुखी। <clears throat> क्या नाम है? जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर का नाम है। देखोगे जैसे इसमें दिया हुआ है कि असम में भारत की सबसे लंबी नदी रोपवे का उद्घाटन किया गया है। यह रोपवे कुल 1.8 किलोमीटर लंबा है, जो ब्रह्मपुत्रा नदी पर गुवाहाटी और उत्तर गुवाहाटी, उत्तरी गुवाहाटी को आपस में जोड़ता है। इस रोपवे का संचालन गुवाहाटी के कचहरी घाट से उत्तरी गुवाहाटी के डोल गोविंदा मंदिर के बीच किया गया है। अत्याधुनिक तकनीकी से तैयार की गई नई रोपवे सेवा गुवाहाटी और उत्तरी गुवाहाटी के बीच यात्रा के समय को कम करेगी। इससे पर्यटन क्षेत्र को मजबूती मिलने की उम्मीद है, क्योंकि यह लोगों को गुवाहाटी शहर, शक्तिशाली ब्रह्मपुत्रा, मोरद्वीप और उमानंद मंदिर सहित जैसी जगहों पर आसानी से पहुंचाने में सक्षम रहेगा। तो पूरी न्यूज़ है, पूरा डिटेल से अच्छे से पढ़ लेना, पेपर में ऐसे ही आता है आजकल, ट्रेंड है ये पेपर का, काफ़ी डिटेल्स में पूछना। क्वेश्चन नंबर देखोगे दोस्तों नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में किसने कोविड 19 वैक्सीन के बारे में जानकारी देने के लिए एक पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की है? तो कोविड 19 वैक्सीन के बारे में जानकारी देने के लिए पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की है आईसीएमआर। किसने की है? आईसीएमआर। देखो सबसे पहले यहाँ पर मैं आईसीएमआर की फुल फॉर्म आपके लिए बता दूं, Indian Council of Medical Research. ICMR की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Indian Council of Medical Research. 1911 में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और इसके सेक्रेटरी जनरल, सेक्रेटरी और डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर श्रीराम भार्गव। ये काफी इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर श्रीराम भार्गव।
श्री राम भार्गव। तो ये हैं डायरेक्टर जनरल और सेक्रेटरी। देखोगे जैसे इसमें है लिखा हुआ, कहाँ तक पहुँचा कोरोना वैक्सीन का काम, आईसीएमआर देगा इसकी जानकारी। ये वैक्सीन जिस तरीके से मैंने दिखाई हुई है, काफी इंपॉर्टेंट है ये। देखो, ये कोरोना वायरस वैक्सीन के विकास को लेकर सटीक जानकारी देने के लिए भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। भारत और विदेशों में कोरोना वायरस की वैक्सीन के विकास के बारे में जानकारी देने के लिए आईसीएमआर एक पोर्टल बना रहा है, जिस पर अंग्रेजी के अलावा कई क्षेत्रीय भाषाओं में सूचना उपलब्ध होगी। तो काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर छह है दोस्तों, हाल ही में डीआरडीओ के अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? क्वेश्चन नंबर छह काफी इंपॉर्टेंट रहेगा और इसका आंसर होगा बी, दो वर्ष के लिए डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी, इनका कार्यकाल बढ़ा दिया है। देखो जी सतीश रेड्डी के बारे में बात करेंगे या सॉरी डीआरडीओ के बारे में बात करेंगे। डीआरडीओ की स्थापना हुई थी दोस्तों 1958 में। इसका हेडक्वार्टर भी नई दिल्ली के अंदर है और जैसे कि अध्यक्ष मैंने बताई दी है जी सतीश रेड्डी इसके अध्यक्ष हैं। डीआरडीओ की फुल फॉर्म भी याद रखा करो, पेपर में आ जाता है। डीआरडीओ का फुल फॉर्म है the defence research and development organisation. Repeat कर रहा हूं, the defence research and development organisation. आगे आते हैं, देखोगे इसमें जैसे हैं ये जी सतीश रेड्डी जो डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं प्रेजेंट में, याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरी में दसवीं और बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण करने वालों के लिए 100 परसेंट आरक्षण देने की घोषणा की है? देखो ये काफी इंपॉर्टेंट है, दसवीं और बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण करने वालों के लिए 100 परसेंट आरक्षण देगी और इसका आंसर है दोस्तों सी, मध्य प्रदेश सरकार। मध्य प्रदेश सरकार देगी 100 परसेंट आरक्षण दसवीं और बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण करने वालों के लिए। मध्य प्रदेश की बात करें दोस्तों, शिवराज सिंह चौहान यहाँ पर सीएम है, शिवराज सिंह चौहान यहाँ पर सीएम हैं और आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं, याद रखोगे काफी इंपॉर्टेंट है। देखो ये वाली जो चीज है यहाँ पर आरक्षण वाली, ये आरक्षण वाली व्यवस्था इस तरीके से हरियाणा भी कर चुका है पहले, तो वो भी याद रख लेना। देखो इसमें क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों, हाल ही में किस देश ने काला सागर क्षेत्र में अब तक के सबसे बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की घोषणा की है? काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, सबसे बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की घोषणा करने वाला है option number D, Turkey. Turkey ने घोषणा की है कि उसे काला क्षेत्र में बहुत बड़ा प्राकृतिक गैस का भंडार मिला है। सबसे पहले टर्की की बात कर लूं तो <clears throat> टर्की की जो राजधानी है वो है अंकारा, काफी इंपॉर्टेंट है भाई, एशियाई देश है, कुछ पार्ट इसका यूरोप में भी है, ये भी याद रखना। और इसकी जो करेंसी है वो टर्किश लीरा, टर्किश लीरा इसकी क्या है करेंसी है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके जो प्रेसिडेंट है उनका नाम मैं आगे इसमें दिखाता हूं क्योंकि वो आपको लिखने में दिक्कत ना होगी, इसलिए मैं आगे दिखाऊंगा। जैसे लिखा हुआ है टर्की को मिला अब तक का सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार, जाने देखोगे इसके बारे में मैं दिखा देता हूं। जैसे यहाँ लिखा है टर्की के राष्ट्रपति, देखो नाम है इनका रेचेप तैयब एर्दोआन, ये लिख लोगे आप ध्यान से। यहाँ ने इक्कीस अगस्त को दो हजार 21 अगस्त 2020 को काला सागर क्षेत्र में अब तक के सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की घोषणा की है। उन्होंने साथ ही कहा है कि टर्की का लक्ष्य 2030 तक इसका इस्तेमाल करने का है। तो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, याद रखोगे सभी। क्वेश्चन नंबर देखोगे दोस्तों, इसमें आगे भी लिखा हुआ है, इस न्यूज़ को पढ़ लेना आप लोग। दरअसल टर्की के काला सागर तट से एक बड़े प्राकृतिक गैस का भंडार मिला है। इसके बाद टर्की प्राकृतिक गैस के आयात पर देश की निर्भरता को कम करने में मदद करेगा। इस खोज के बाद अब टर्की की गैस के लिए विदेशी निर्भरता को कम हो जाएगी। मतलब वही है सारी चीजें, इसको देख लेना आप लोग। क्वेश्चन नंबर देखोगे नौ है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से जुड़ा द कोरोना फाइटर्स गेम किसने लॉन्च किया है? The corona fighters games launch किया है और ये किससे जुड़ा है? कोविड नाइन्टीन से जुड़ा है। अंदर काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आंसर होगा doctor Harshvardhan, option number B. Doctor Harshvardhan ने इसको लॉन्च किया है, कोविड नाइन्टीन से जुड़ा है द कोरोना फाइटर्स गेम. देख लोगे, इसमें देख लेते हैं जैसे लिखा हुआ है इसमें, कोरोना को लेकर जागरूकता बढ़ाने के लिए केंद्र ने जारी किए इंटरेक्टिव गेम और वीडियो को। देखो जिस तरीके से ये है, कुछ इस तरीके का ये गेम है, काफी इंपॉर्टेंट है। आगे देखो इसमें लिखा हुआ है, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने गुरुवार को विभाजित समुचित व्यवहार के पालन की प्रेरणा देने वाले दो वीडियो देखे और एक इंटरेक्टिव गेम जारी किए। कोविड 19 पर अब तक का सबसे पहला interactive game the corona fighter और दो वीडियो शूट का उद्देश्य साधारण सावधानी जैसे कि बार-बार साबुन से हाथ धोना, आपस में सुरक्षित दूरी रखना और वर्क पहनने को बढ़ावा देना, वर्क बोले तो मास्क पहनने को बढ़ावा देना, ये सारी चीजें लिखी हुई हैं, वो देख लेना आप लोग। देखो ये क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में लेबर ब्यूरो के आधिकारिक लोगो को किसने लॉन्च किया है? काफी इंपॉर्टेंट है, लेबर ब्यूरो का आधिकारिक लोगो लॉन्च किया गया है। श्रम लेबर ब्यूरो मंत्री हैं हमारे option number C Santosh Kumar Gangwar. Santosh Kumar Gangwar ने ये लोगो लॉन्च किया है। देखते हैं इस लोगो को, देखोगे ये है लोगो, संतोष गंगवार ने श्रम ब्यूरो का आधिकारिक लोगो लॉन्च किया। तो देख लेना, काफी इंपॉर्टेंट है ये लोगो, काफी बार पेपर में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जिसमें पूरी डिटेल्स है यहाँ पर। श्रम और रोजगार राज्य मंत्री संतोष गंगवार ने श्रम ब्यूरो का आधिकारिक लोगो लॉन्च किया। यह उन तीन लक्ष्यों को प्रदर्शित करता है जो लेबर ब्यूरो गुणवत्ता के डेटा यानी सटीकता, वैधता और विश्वसनीयता के उत्पादन में प्राप्त करना चाहता है। और ये मतलब ये सारी चीज़ें हैं, इसको देखेंगे आगे। इसमें थोड़ा सा और लिखा है, श्रम ब्यूरो के लोगों में ब्लू व्हील भी शामिल है जो एक कॉल व्हील है जो काम का प्रतिनिधित्व करता है। नीला रंग है कि लेबर ब्यूरो के साथ सौदों को इंगित करता है, नीले कॉलर श्रमिकों को।
इनमें एक तिरंगा ग्राफ भी शामिल है जो राष्ट्रीय ध्वज के रंगों से मेल खाता है। इसमें गेहूँ के कौन भी हैं जो ग्रामीण श्रम विकास के फल को इंगित करते हैं। तो सबका मीन्स इसमें दिया हुआ है, काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर देखोगे ग्यारह है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने कौन से अफ्रीकी देश को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है? काफी इंपॉर्टेंट है। अब डब्ल्यू एच ओ ने कौन से देश को, अफ्रीकी देश है जिसको पोलियो मुक्त घोषित किया है? ऑप्शन नंबर बी है नाइजीरिया। नाइजीरिया को किया है पोलियो मुक्त घोषित डब्ल्यू एच ओ ने, ठीक है। अब देखो नाइजीरिया की बात है, सबसे पहले नाइजीरिया की राजधानी क्या है दोस्तों? अबूजा। क्या है? अबूजा इसकी कैपिटल है। और करेंसी क्या है? नाइजीरियन नाइरा। नाइजीरियन नाइरा इसकी कैपिटल है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है मोहम्मदू बुहारी। मोहम्मदू मोहम्मदू बुहारी यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अब देखो आज के, मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग डब्ल्यू एच ओ के बारे में डिटेल से लिखो, बाकी क्वेश्चंस तो मैं देता ही हूँ लास्ट में। डब्ल्यू एच ओ के बारे में थोड़ा डिटेल से आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताओगे, काफ़ी बार मैं इसका जिक्र कर चुका हूँ आपसे। देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्स। जैसे लिखा हुआ है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बताया कि अफ्रीका के अंतिम देश नाइजीरिया के पोलियो मुक्त देश घोषित होने के बाद 25 अगस्त 2020 को पूरा अफ्रीका महाद्वीप वर्ल्ड पोलियो से मुक्त हो गया है। ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है दोस्तों, अच्छे से पढ़ लेना है इसको। क्वेश्चन देखोगे 12 है, विराट कोहली इंस्टाग्राम पर 75 मिलियन फॉलोअर्स के साथ एशिया के कौन से नंबर के सेलिब्रिटी बन गए हैं? देखो ये विराट कोहली की 75 मिलियन फॉलोअर्स हो गए हैं इंस्टाग्राम पर, जिसकी वजह से ये एशिया के कौन से नंबर के बन गए हैं? तो ऑप्शन होगा इसका पहला। पहले नंबर के विराट कोहली इंस्टाग्राम पर सेलिब्रिटी बन गए हैं फॉलोअर्स के मामले में, 75 मिलियन इनके फॉलोअर्स हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। देखोगे ये है विराट कोहली, सभी जानते हो, कौन नहीं जानता होगा इनको। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, हाल ही में विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 किसने जीती है? तो 2020 की स्नूकर चैंपियनशिप जीती है दोस्तों रोनी ओसुलिवन ने। रोनी ओसुलिवन ने ये चैंपियनशिप जीती है 2020 की। आ, देखो इनकी मैं पिक्चर दिखा देता हूँ, ये है रोनी ओसुलिवन जिन्होंने इस वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप जीती है। काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे इनके बारे में। ओके दोस्तों आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है, हाल ही में इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले कौन से नंबर के तेज गेंदबाज बन गए हैं? तो देखो ये जेम्स एंडरसन 600 विकेट लिए हैं इन्होंने टेस्ट मैच में। देखो ये बात मैं बहुत क्लियर कर देता हूं, क्रिकेट के टेस्ट मैच का ये फॉर्मेट है जो मैं बता रहा हूं आपको। यहां पर टेस्ट मैच में 600 विकेट लेने वाले विश्व के पहले तेज गेंदबाज। देखो एस 600 से ज्यादा विकेट मुथैया मुरलीधरन ने भी लिए हैं, लेकिन वो स्पिनर है। लेकिन यहाँ पर पहले तेज गेंदबाज की बात आ रही है, तो टेस्ट गेंदबाजी में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं कौन? जेम्स एंडरसन, जो इंग्लैंड के हैं। देखो यहाँ पर लिखा हुआ भी है ये बात कि अजहर अली को आउट कर, अभी पाकिस्तान से मैच हो रहा था, अजहर अली को आउट कर जेम्स एंडरसन ने रचा इतिहास। टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज तेज गेंदबाज बने इंग्लैंड के तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन ने पाकिस्तान के खिलाफ साउथ साउथम्पटन टेस्ट के पांचवें दिन इतिहास रच दिया। उन्होंने पाकिस्तानी कप्तान अजहर अली को आउट कर अपने टेस्ट करियर का 600वां विकेट हासिल किया। तो काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। आगे देखोगे क्वेश्चन नंबर दोस्तों दस है, पंद्रह है दोस्तों क्वेश्चन नंबर। हाल ही में हैदराबाद के 20 साल के नीलकंठ भानु ने भारत को वर्ल्ड कैलकुलेशन चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पेपर में आने वाला क्वेश्चन है, very very most important question है, याद रखोगे। आंसर होगा इसका C, gold medal. Gold medal जीता है नीलकंठ भानु ने, हैदराबाद के रहने वाले हैं, 20 साल के हैं। वर्ल्ड कैलकुलेशन मतलब इनसे ज्यादा कैलकुलेटिव दिमाग विश्व में किसी का नहीं है, पहले नंबर पे ये आए हैं। देखोगे जैसे इसमें लिखा हुआ है, हैदराबाद के नीलकंठ भानु प्रकाश ने 15 अगस्त को माइंड स्पोर्ट्स ओलंपिक लंदन 2020 में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता। भानु अब दुनिया के सबसे तेज मानव कैलकुलेटर हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट है, कहाँ के हैं ये भी याद रखना है, नाम भी याद रखना है, एज भी याद रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट। और मेडल कौन सा है? गोल्ड। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 16 है, हाल ही में किस देश में पुरातात्विक विद को, पुरातात्विक विदों को धुली लेख में, धुली खेल में करीब 3800 साल पुरानी किराट देवी की मूर्तियां मिली हैं। देखो अभी पुरातात्विक विदों को धुली खेल एक जगह है, वहां पर 3800 साल पुरानी किराट देवी की मूर्तियां मिली हैं। और ये कहाँ की बात है दोस्तों? ये है आपका डी नेपाल की बात। नेपाल में धुली खेल एक जगह है, वहां 3800 साल पुरानी किराट देवी की मूर्तियां मिली हैं। अब देखो नेपाल की बात करूं तो नेपाल के जो पीएम है उनका नाम है आ, ओली शर्मा, क्या नाम है? केपी शर्मा ओली, केपी शर्मा ओली यहाँ के प्रधान प्रधानमंत्री हैं। और राष्ट्रपति कौन है? विद्या देवी भंडारी, विद्या देवी भंडारी राष्ट्रपति हैं। और यहाँ की देखोगे करेंसी है नेपाली रुपया और राजधानी काठमांडू है, ये इतना याद रखोगे। देखो जैसे इसमें लिखा हुआ है, नेपाल में 3800 साल पुरानी मूर्तियां मिली, किराट देवी की आकृति को देखने के लिए लोगों का तांता लगा। देखो ये है किराट देवी की मूर्तियां, जैसे यहाँ पर मैंने लगाया हुआ है। नीचे देखो इसमें लिखा हुआ है, इन मूर्तियों को जमीन से करीब 300 मीटर की गहराई से निकाला गया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे दोस्तों इस न्यूज के बारे में। क्वेश्चन नंबर 17 है, हाल ही में किस कंपनी, चीनी कंपनी ने बच्चों की ऑनलाइन शिक्षा के लिए 2500 फोन वितरित करने की घोषणा की है? देखोगे चीनी कंपनी है, 2500 फोन वितरित करने की घोषणा की है।
ऑनलाइन शिक्षा के लिए? आंसर है दोस्तों इसका Xiaomi, option number B. Xiaomi company है चीनी और 2500 फोन वितरित करेगी भारत में बच्चों की शिक्षा के लिए, जिससे कि वो अच्छे से पढ़ सकें। देखोगे क्वेश्चन नंबर 18 है दोस्तों, हाल ही में एआई संचालित हेयर केयर पॉट्स की शुरुआत कहाँ हुई है? एआई संचालित हेयर केयर पॉट्स की शुरुआत हुई है दोस्तों कर्नाटक के अंदर। कहां पर हुई है? कर्नाटक के अंदर। देखो सबसे पहले कर्नाटक के बारे में जानें। कर्नाटक के सीएम है वीएस येदियुरप्पा, इतना याद रखो, येदियुरप्पा यहाँ के सीएम है, ठीक है। यहाँ के गवर्नर हैं बैजू भाई बाला, बैजू भाई बाला यहाँ के गवर्नर हैं। कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर है। आगे इसमें देख लेते हैं, न्यूज ये है जैसे लिखा हुआ है, कर्नाटक ने कोविड 19 रोगियों के इलाज के लिए एआई संचालित स्पॉट्स की शुरुआत की। इसमें देखो यहाँ भी लिखा है, कर्नाटक देश के, देश में सबसे अधिक प्रभावित क्षेत्रों में से एक है, जिसमें 2.5 लाख से अधिक मामले और 4200 से अधिक लोगों की, लोग मर चुके हैं। तो इसमें ये पॉड्स की शुरुआत हुई है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, मंत्रियों के कार्यकाल ने एक बयान में कहा है, पॉड्स जो 9 बेड तक समायोजित कर सकते हैं, हवाई बीमारियां जैसे टीबी, फ्लू और C O V I D nineteen, COVID nineteen को रोकने के लिए नकारात्मक वायु दबाव का उपयोग करते हैं। ओके, आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 है, हाल ही में किस राज्य ने एक संकल्प बुजुर्ग के नाम, एक संकल्प बुजुर्ग के नाम अभियान की शुरुआत की है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, एक संकल्प बुजुर्ग के नाम अभियान की शुरुआत की है दोस्तों मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश की देखोगे बात करें, शिवराज सिंह चौहान यहाँ के सीएम है और यहाँ पर आनंदीबेन पटेल गवर्नर है। अभी मैं इसमें बताया था। एक्चुअल में ये है क्या, इसके तहत क्या करेगी मध्य प्रदेश सरकार, एक लॉन्च करेगी, एक नंबर देगी, जिस नंबर के लिए टोल फ्री नंबर होगा, जिसमें हेल्प फ्री नंबर होगा, यहाँ पर ये कॉल करके अपनी समस्या को बता सकते हैं। इनकी जो समस्या है उसको सुनने के लिए या तो कोई पुलिस वाला या कोई जवान सेना का या खुद एसपी इसके लिए जाएगा और उनकी उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा, राशन से रिलेटेड या उनकी कोई और प्रॉब्लम है। जैसे इसमें लिखा हुआ है, छतरपुर एसपी की पहल पर शुरू हुई सकल ये संकल्प योजना, अकेले रहे बुजुर्गों के घर में ज़रूरत का सामान पहुंचेगा। अकेले जो बुजुर्ग घर में रह रहे हैं उनके लिए सारी योजना शुरू हुई है। देखोगे क्वेश्चन नंबर 20 है, हाल ही में पशु विनिमय कार्यक्रम के तहत हंटिंग चीता को लाने वाला देश का दूसरा चिड़ियाघर कौन सा बन गया है? देखो हंटिंग चीता कहां पर लाया गया है और ये दूसरा चिड़ियाघर है, तो हंटिंग चीता लाया गया है, अभी दूसरा चिड़ियाघर मैसूर चिड़ियाघर बन गया है। पहले कौन लाया था? पहले हंटिंग चीता हैदराबाद चिड़ियाघर में आ चुका है, अब दूसरे नंबर पे कौन सी में आ चुका है? मैसूर चिड़ियाघर में आ चुका है। एक्चुअल में हंटिंग चीता की इसलिए है क्योंकि हमारे देश में नहीं पाया जाता है, ये कहीं बाहर से हंटिंग चीता को लाया जाता है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। टुडे क्वेश्चन है दोस्तों आज का, जिसका कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है हमेशा की तरह। मैंने एक पिक्चर लगाई है हंटिंग चीता की, देख लेना आप लोग।
हाल ही में पीएम स्वयं निधि योजना के कार्यान्वयन में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है दोस्तों। वीडियो को कंप्लीट जरूर देखा करो, चाहे बड़ी हो छोटी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्वेश्चंस कितने हैं इंपॉर्टेंट ये है। चलो मैं लेता हूं आपसे विदा, tata bye bye and take care.